हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदीपन रॉय और Medicine Sir डॉट कॉम के एक नया फ्रेश वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इस वीडियो में हम लोग जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है। कोई भी मेडिसिन या फिर हेल्थ केयर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले आप लोगों को अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है Mirtaz 7.5 टैबलेट। इस टैबलेट को मैन्युफैक्चर करता है सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के कॉम्पोजिशन के बारे में। तो इस मेडिसिन में रहता है Mirtazapine 7.5 mg। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के USES के बारे में, मतलब इस मेडिसिन कौन सा काम के लिए इस्तेमाल होता है उसके बारे में। तो इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है डिप्रेशन की ट्रीटमेंट करने के लिए, मतलब कि मानसिक अवसाद की ट्रीटमेंट करने के लिए। डिप्रेशन एक मानसिक बीमारी है। ये होने से दुखीपन महसूस होना, किसी काम करने के लिए इंटरेस्ट कम हो जाना, चिड़चिड़ापन महसूस होना, नींद नहीं आना, उसके साथ साथ अकेलापन महसूस होना, ये सब लक्षण दिखाई देता है और जिसके कारण डेली जो काम होता है वो काम करने में इंटरेस्ट दिन ब दिन कम होता जाता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं ये मेडिसिन कैसे काम करता है उसके बारे में। तो Mirtazapine एक टेट्रासाइक्लिन एंटी डिप्रेशन ड्रग है। तो Mirtazapine जाके हम लोग के ब्रेन में जो central pre synaptic alpha two adrenergic receptor है उसे जाके ब्लॉक कर लेता है, जिसके कारण हम लोगों के ब्रेन में सेरोटोनिन और नॉरएपिनेफ्रिन नाम का जो न्यूरोट्रांसमीटर रहता है वो बढ़ जाता है और ये बढ़ जाने के कारण हम लोगों के मन में शांति आ जाता है, ब्रेन शांत हो जाता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के SIDE EFFECTS के बारे में। तो इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से सिर चकराना, निद्रा आ जाना, भूख बढ़ जाना, बॉडी वेट बढ़ जाना, मुंह में सूखापन महसूस होना, कब्ज, उसके साथ साथ बहुत ही जल्दी मिजाज की परिवर्तन हो जाना, ये सब SIDE EFFECTS दिखाई देता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के वार्निंग के बारे में, मतलब इस मेडिसिन को कब आपको इस्तेमाल करना चाहिए, कब आपको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, ये सब चीज़ के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। तो अगर आप प्रेग्नेंट है तब इस मेडिसिन को नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो तो डॉक्टर के साथ कंसल्टिंग करने के बाद ही आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अगर आप अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं तब भी इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो तो डॉक्टर के साथ कंसल्टिंग करने के बाद ही इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से विड्रॉल सिम्टम आने का चांस रहता है, मतलब ये एक ऐसा सिम्टम है, मतलब ऐसा लक्षण है जो इस मेडिसिन को अचानक छोड़ने से आता है और ये होने से आपको बहुत ही ज़्यादा बेचैनी होता है, कभी-कभी चक्कर आ सकता है, चिंता बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, हाथ पा ऐसे अंग में कंपन महसूस होता है। तो इस मेडिसिन को कभी भी अचानक छोड़ मत दे, डॉक्टर के साथ कंसल्टिंग करने के बाद इस मेडिसिन को छोड़े। अगर आपके आंख में ग्लूकोमा नाम का बीमारी है तब इस मेडिसिन को बहुत ही ज़्यादा कॉशन के साथ इस्तेमाल करें या फिर डॉक्टर के साथ कंसल्टिंग करने के बाद इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से किसी किसी पेशेंट में सुइसाइडल थॉट्स आता है, मतलब कि आत्महत्या करने का एक टेंडेंसी आ सकता है। तो डॉक्टर के साथ ज़रूर कंसल्टिंग करें, क्योंकि इसमें आपको मेडिसिन को अल्टरनेट करना ज़रूरी हो सकता है। इस मेडिसिन को अल्कोहल के साथ नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। Mirtazapine को अल्कोहल के साथ इस्तेमाल करने से बहुत ही ज़्यादा सीरियस Side EFFECTS होने का चांस रहता है, तो इसे अल्कोहल के साथ इस्तेमाल ना करें। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के ड्रग इंटरेक्शन के बारे में। एमिट्रिप्टिलिन, सिसाप्राइड, फ्लूक्सिटिन, लाइनजोलिड, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन, ये सब ड्रग के साथ इस्तेमाल करने से बहुत ही ज़्यादा सीरियस Side EFFECTS होने का चांस रहता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के कुछ सब्सटीट्यूट के बारे में। Mirnite 7.5 mg tablet, Mirtadep 7.5 mg tablet, Mizra 7.5 mg tablet, Newtaz 7.5 mg tablet. इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Medicine Sir नाम का एक लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके क्लिक करके इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में आप लोग जान सकते हैं। और अल्टीमेटली इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के साथ ज़रूर कंसल्ट करें, फिर आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो वो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों के साथ जिसको इस मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना जरूरी है। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंपॉर्टेंट हेल्थ और मेडिसिन रिलेटेड वीडियोस के लिए। Thank you very much for watching, bye.